हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसमें हम लोबिया की चाट बनाएँगे। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। लोबिया की चाट बनाने के लिए मैंने एक कटोरी लोबिया को रात को भिगो के रख दिया था। तीन चार बार पानी से अच्छे से धोने के बाद अब इसका सुबह में पानी निकाल दिया है और इसका दो तीन बार धो लिया है। अब हम कुकर में सारे लोबिया को डालेंगे। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे अपने स्वाद अनुसार और इसमें पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे और इसे हम कवर कर देंगे तीन चार सीटी आने तक। अब मैंने इसमें पानी भी डाल दिया और अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसे मैं कवर कर दूँगी और तीन चार सीटी आने तक इसे हम पका लेंगे। अब ये अच्छे से उबल गया है, इसमें चार सीटी आ गई हैं और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब हम एक बाउल में थोड़ा सा लोबिया लेंगे। इसमें हम थोड़े से कटे हुए टमाटर डालेंगे, बारीक कटे हुए, हरी मिर्च, खीरा, थोड़ी सी प्याज, ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा लेमन जूस और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। टमाटर, प्याज, खीरा कोई भी चीज़ अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये हमारी लोबिया की चाट बनकर तैयार हो गई है। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है और इसे हम डाइट फूड में भी खा सकते हैं। अब थोड़े से हम टमाटर प्याज ऊपर से भी डाल देंगे। अब ये हमारी हेल्दी लोबिया चाट बनकर तैयार हो गई है। Thank you.